है अगे हैं आज के रेल्वे के इस लेक्षर में आरारवी गुरूप डी के लिए जो हम इस्पेशल क्लास्ट रख रहे हैं उसमें आज हम कुछ इस्पेशल पढ़ने पढ़ रहे थे अभी भी हम करने वाले हैं तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो ग्रुप D का बिलास्पूर में जो 2034 30 नवंबर 2014 को आया हुआ पेपर था उसके कुछ कॉश्चन है जो कि आज हम पढ़ने वाले हैं जो की रिलेटेड हैं आपके mathematics से जो पहला question है वो working time का है तो हम question पढ़ लेते हैं question है क्या हमारा और से related हम इसे करेंगे कैसे वो काफी matter करता है तो चले देखते हैं question क्या है 49 रेक्टी मिलकर 5 गंटे प्रति दिन काम करते हुए 12 दिनों में एक सड़क की मरमत पूरी कर देते हैं अगर वही काम 30 वेक्ती मिलकर करें और वे प्रति दिन 6 गंटे काम करें तो काम कितने दिनों में पूरा होगा तो देखिए question बहुत simple है इसे हम असानी से कर सकते हैं इसके लिए पहले तो म पिल्कुल similar था तो MDH upon W होता है तो बराबर के के बराबर constant होता है अब मैं लिख सकता हूँ जैसे M2D2H2 अगर काम समान है तो अब अब यह जो comparison था इस में मान सकता हूं मैं M1 कितना दिया गया आपको देखो M3D3 S3 क्यों लिखा मैंने यह इसके आगया M4D4 अब वही काम 30-25 वक्ति सबके लिए अलग अलग निकाल सकता था में कितने दिरों में करेंगे तो वही बताया हुआ है लेकिन अभी हमारा comparison हो रहा है दो यहां पर M जो बताता है वो number of person बताता है जो कि पहले आपको कितने थे 39 बाद में कितने हुए 30 तो यह वाला काम तो ह हमारा है नहीं अभी हमें तीसरा कोई object तो दिया नहीं हमें दो लोगों के बीच में दो संख्याओं के बीच माहा थोड़ी वेक्तियों की तो हम करें यह सिर्प M1 और M2 वाला concept मतला M1D1 बराबर M2D2H2 ठीक है M1D1H1 बराबर यहां पर upon में वर्क जरूर आता है लेकिन का यारे सेम था पूरा का पूरा करने सब तो वर्क कैंसल हो गया अब हमें दिया क्या है M1 कित्ता दिया रही पहले रेक्तियों की संख्या कितनी थी यहां पर थी 39 D1 कितने थे 12 और प्रतिजिन कितना काम कर रहे थे 5 गंटे अब यहां पर equal में M2 कितना 30 रहती D2 आपको find out करना कितने दिन में काम करेंगे लेकिन प्रतिजिन कितना काम करते हैं वो 6 गंटे तो देखिये काम कितना 39 upon 12 into 5 upon 30 into 6 cancel हुआ यहां पर देखिया आप simply पूरा का पूरा concept जो आपका है clear हो जाएगा यहां पर आप आप देख सकते हैं कि यहां पर क्या हुआ है यह 3 से cancel हुआ है आपर कितना बचा 13 यहां तो जो D2 आपका आएगा वो आएगा 13 days तो 30 आदमी अगर 6 गंटा प्रतिदिन काम करते हैं तो काम कितने दिन में पूरा जगा 13 देनों में चलिए अब हम देखते हैं हमारा दूसरा question क्या है तो देखिए हमारा जो दूसरा question है जो कि आधारे थे आपकी क्रमागत संख्याओं वाले concept पे यह actually जो आपका question है बहुत जादा पूछा जाता है अभी तो इसमें जो पूछा गया था वो हम देख लेते हैं फिर मैं आपक संख्या बताएं देखिए यहाँ पर क्या बोला गया है तीन है consecutive numbers है जो की odd है odd consecutive numbers है उनका जो total है वो 57 है and we have to find out the mid one मतलब हमको बीच वाली संख्या बतानी है तो देखिए अगर मैंने माना मेरी पहली संख्या है x ठीक है तो दूसरी कितनी हो जाएगी x plus 2 तो कि अगर मैं आपसे बोलू एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सार, आट, नो, दो, यहाँ मैंने एक से लिएक से लिएक दस तक की संख्या है लिख लिए लेकिन यहाँ पर अगर आप जो समझने वाली बात है वो यह देखिए दो विशम संख्याओं के बीच में हमेशा कितने का गया प हो तो है, ऐसे ही एक और तीन के बीच में दो का गयाप है, तीन और पांच के बीच में भी है और पांच, साथ, साथ, नो, तो दो का गया पोता है हमेशा, अगर हम बोले विशम या सम, ठीक है तो यहाँ पर मैंने अग्俺 पहली संक्या मानी एकस तो दूसरी इन कितना हो रहा है 57 अब यहां पर आप टोटल कर लो यहां पर कितना हो जाएगा 51 एक्स बराबर भाग करने पर कितना जाएगा 17 अब यहां पर 17 आ चुका है अगर जो मेरा सबसे छोटा नमबर है वह 17 है तो मिडिल वन कौन सा था यहां पर कितना हो जाएगा 17 प्लस चार 21 अगर आपको समझ में आ गया होगा जो हमारा आंसर इसमें वो क्या है 19 अगर आप चाहें तो क्रॉस चेक कर सकते हैं टोटल करके भ आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा कि हम कैसे करेंगे मैं आपको एक चीज और बताना चाहूंगा यह तो एक पैटन है अगर बोल देते पांच संख्याओं का योगफल तो आप क्या करते ऐसे एक सबसे लिए तो टोटल भी चाहिए नहीं अगर पांच बोली है तो उन जिसे इसमें सबसे छोटी क्या थी? X सबसे बड़ी क्या थी? X प्लस 4 इनके बीच में डिफरेंस आपको यही दिख रहा है कितने का डिफरेंस है? 4 का तो मतलब आपको कोई संख्या भी नीची है आप सीधा imagine करके ही निकाल सकते हो कितने का gap किस संख्या के बीच में हो सकता है अगर मैं बोलता दूसरी और तीसरी संक्या के बीच में गया तो आप देखेंगे कितना जादा इससे दो जादा है तो आपका अंसर हो गया दो आपको समझ में आ गया होगा अब हम next question की तरह स्विच करेंगे एक question था जो की calculation प्यादारी तो मैं लिख देता हूँ पहले फिर हम देखेंगे हम इसे कैसे solve करेंगे देखिए अगर मैं यहां पर देखूं आपका question तो यहां पर आपको focus करने की क्या जरूरत है यहां सिर्फ हमको क्या दिया एक simple सी एक number की question दे दी है जिसे हमें solve करना माइनस प्लस के sign दिये गए तो यहां पर हमें और कुछ दिया है कुछ भी हो सकता है calculation में माइनस प्लस डिवाइड मल्टिप्लिगेशन तो हब हम देखते हैं सबसे पहले हम क्या सबसे पहले solve की देखो calculation कभी गलत नहीं होगा अगर ऐसे करोगे तो 8-5 कितना होगा minus 3 देखो sorry plus 3 minus 3 तो बहर आके हो जाएगा 8-5 कितना होते हैं आपर 3 अब 6-3 6-3 यहां पर कितना होया 3 देखो मैं एकी step में पूरा solve करके बता रहा हूँ 7-3 कितना हो गया 4 6-4 कितना हो गया आपर 2 10-2 कितना हो गया कितना हो गया आपर 8 तो आपका answer as a test देखे कितना time लगा 10 second क्या 5 second लगे हैं मुश्किल से करने में लेकिन हमने यहां पर rule follow किया है यह आपके दस में से 6 घटा हो पहले 6 में से साथ कंफ्यूज जाते है रूल follow करोगे तो काफी चीज़ा असानी से हो जाएंगे एक संख्या के 5 बटे 6 भाग का 5 बटे 6 भाग के 25 परसेंट का 15 प्रतीशयत 330 है तो वह संख्या क्या है देखो बहुत सेंपल सा पूछा है पस थोड़ा सा कैलकुलेटिव हो गया है कोई संख्या है first of all you have to imagine the number हमने माला जो एक संख्या बोली गई थी हमारा जो नंबर बोला गया था वो संख्या हमने मान ली संख्या क्या है x अब हम आगे solve करेंगे अब आप से क्या बोला गया उस संख्या क्या 5 by 6 of x इसका क्या 25% इसके देखो मैं ब्रैकेट लगा रहा हूँ समझाने के लिए आप off लगा होगे बहुत असानी से हो जाता है अब इसका भी 25% हो गया ना इसका भी इसका भी क्या 15% क्या है आप 330 कितना है 330 आपको कितना दिया गया 330 तो इसको बहुत असानी से solve हो जाएगा 5 by 6 into x ठीक है off का मतलब multiply होता है अब हम open कर सकते हैं डारेक लिए भी multiply है सब तुर्ण open कर देखो कोई minus plus का sign नहीं डारेक हम multiply कर देखो अब देखो आपको खुज लग रहा होगा कि बहुत असानी से solve हो सकता है देखते हैं कैसे देखो यहांपर जब हमने कर रहा पर एक कितनी बार cancel हो गया? 20 बार. अब आपको और असान लग रहा हो गया, आपको एक्वेशन देखो, बहुत असान हो जाएगी कैसे? यह cancel किया मैंने यहां से. यह कितना बचा? 4. और यहां कितना बचा है? 3. इस 3 को cancel कर दिया है, यहां से. आप देखेंगे, 6 के अधर पर 3, 3 से cancel हो जाएगा. यहां कितना बचा आप? 2. 2, 4's are 8. अब उपर कुछ cancel हो रहा है क्या? सिर्फ क्या बचा है उपर? 25. और यहां कितना बचा था? अगर आप देखो तो 100. तो यहां पर मैं असानी से cancel कर सकता हूँ. यहां पर कितना हो गया? 4. तो देखें, उपर का पूरा नमबर cancel हो चुका है असानी से. अब हमारा 2, 4's are 8. 8, 4's are 32. तो यहां पर हम कर देंगे cross multiplication. 3, 30, into 32. तो देखो, यहां पर simply multiplication ही बचा है. आप कुछ नहीं करना. 2, 4's are 8, 8, 4's are 32. 32 और 32 वहां transfer होगे. बाकि सारी value आपस में cancel हो चुके थी. अब 32 का स्में कर दो, 32 का किया, पहले 0 आया, 32 का 3 में करेंगे, तो 96 का 9, फिर 96 और 9. देखें, तो वो संख्या क्या है? तो वो संख्या है आपकी 10560. I hope आपको बिलकुल clear होगे, बहुत simple concept था. मैंने आपको एक एक स्टेप यहां पर clear करके बताया, अब देखते हमारा next question क्या है? देखें, अब जो अगला question है, वो I.U. पे अधारित है, तो देखते हमारा वो question क्या है? मा की I.U. एवं पुत्र की वर्तमान I.U. का अनुपात 7 अनुपात 3 है. पांच वर्ष वादिया अनुपात 2 अनुपात 1 हो जाएगा. पुत्री के जन्म के समय मा की I.U. क्या थी? देखो simple concept है, आज मैं आपको जो logic बताने वाला हूँ, age के question को solve करने का, वो आपको बहुत ज़्यादा help करने वाला है, problem on ages से. मदर और डॉर्टर की वर्तमान आई हो का अनुपात, अगर आप देखो कितना दिया है? तो भाई, मैं मानलू, 2018 वर्तमान कितना है भी? 2018, अब आप से क्या बोला गया है? पांच वर्ष बाद यहाँ अनुपात, तो मतलब पांच वर्ष आट कितना आगे जाओं मैं? तो यहाँ पर मैं मानलू, मदर कितनी 7x, और डॉर्टर कितनी 3x, यहाँ पर, और यह क्या हो गया? यहाँ पर क्या हो जाएगा? आपका जो अनुपात है, वो कितना हो जाता है? दो अनुपात, एक, तो कुछ नहीं करना है, 7x में कितना एड किया यहाँ? 3, और स्वारी, 5, कितना आगे आ रहे है, 12,18 से आप, प्लस 5, भाई तो यह इसकी एज भी बड़ी, 7x प्लस 5, चीक है, और इसकी 3x प्लस 5, तब इनका अनुपात क्या हो रहा है, 2 अनुपात, 1, तो आप ट्रांसफर कर लो तुरंत यहाँ पर, देखो बहुत असानी से solve हो यहाँ पर 7x था, 7 में 5 का मिल्टिप्लाय कर दो, x है न, 7 इंटू 5, तो कितनी हो गई यहाँ, 35 years, at present, और यहाँ पर पुत्री की इतनी होगे, 3 इंटू, 15 years, तो देखो, जब पुत्री अभी 15 साल की है, तो मा कितने की 35, जब जर्म लिया होगा, तो वह 0 वर्ष की होगी, तब तो जर्म लिया, तो मतलब 15 साल पहले चले है, तो 35 में से आप कितना माइनस कर दो, 15 भाई, अगर मैं यहाँ पर देखूँगा, तो 2003 की बात कर ले हैं, यहाँ पर तो क्या होगा, मदर कितने की हो जाएगी, पुत्री कितने की होगी, डॉटर तो 0 की हो गई, तो कि 15 मे आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, यह कैसे करेंगे, तो आने वाले जो अगले लेक्चर्स हैं, देखिए, आपको बिल्कुल systematic way of knowledge जो है, हमें follow करना है, उसके बारे में ही discuss कर रहा हूँ, और सबसे main बात यह है, कि हम लोग यह उमीद कर रहे हैं, कि जो भी हमारे लेक वोट आपके साथ है बिल्कुल, आप लोग exam को अच्छे से preparation करिये, अगर आप लोग चाहते हैं कि हम लोग कुछ और topics पे बनाए हैं, जिनमें आपको problem face हो रही है, सर हमें इस पे चैदे कि general science पे जो है, हमको इस time में कोशिश कर रहे हैं, कि आप तक वीडियो लेके आएं, current affairs के लिए भी जो important questions हो सकते हैं, वो भी लेके आएं, आप लोग की तैयारी अच्छे से हो, आप सब exam clear करो, यही उमीद हैं हम लोग की next time मिलते हैं हम लोग, उससे पहले एक बार बोलना चाहूंगा, जो लोग हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, वो लोग जरूर हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिये, जिससे उन तक कंटीनी नोटिफिकेशन जा सकें, जो भी अपडेट है पहुंच सकें, अब अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है, तो लाइक और कमेंट, थैंक यू फो वाचिंग दूर्श वाचिंग करिये, जिससे उन तक